नमस्कार, सलाम। न्यूज़ क्लिक के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की। पाकिस्तान का घटनाक्रम बहुत तेजी से बदल रहा है। पहले 9 मई को कोर्ट रूम से पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान की गिरफ्तारी बहुत नाटकीय ढंग से हुई। उसके बाद देश भर में बवाल, उनके समर्थकों का और सेना का सीधा टकराव। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट का हस्तक्षेप, तत्काल कोर्ट में पेश करने का आदेश, एक घंटे के भीतर पेश करने का आदेश, उसके बाद सात मिनट की सुनवाई और रिहाई। उनकी गिरफ्तारी को सुप्रीम कोर्ट ने अवैध बताया। इसके बाद उन्हें हाईकोर्ट जाने को कहा गया और आज 12 मई को इस्लामाबाद हाईकोर्ट में फिर सुनवाई हुई और उन्हें दो हफ्ते की जमानत मिल गई। इस सब के क्या मायने हैं, पाकिस्तान किन हालात से गुजर रहा है, उसका भविष्य क्या होगा, इस सब पर बात करने के लिए आज हमारे साथ हैं हमारे प्रमुख संपादक प्रबीर पुरकायस्थ जी। प्रबीर जी, पाकिस्तान बहुत तेजी से उसमें हलचल हो रही है, इमरजेंसी तक की बातें हो रही हैं, सीधा टकराव हो रहा है समर्थकों का, इमरान खान गिरफ्तार होते हैं, रिहा होते हैं। ये सब हालात क्या बता रहे हैं, किस हालात से गुजर रहा है पाकिस्तान?
देखिए, पाकिस्तान में एक राजनीतिक संकट बड़े पैमाने से है और कुछ दिनों से चला आ रहा है। ये संकट सिर्फ ये नहीं है कि इमरान खान और जो सरकार इस वक्त है, शरीफ भुट्टो, शरीफ भुट्टो बिरादरी की जो सरकार है, आज जिसके पीछे पाकिस्तान की मिलिट्री का पूरा समर्थन है, ये तो चला आ ही रहा है, पर इसके साथ साथ से एक बहुत बड़ा आर्थिक संकट भी है और इसके उसको नज़र नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि जनता के असंतोष सिर्फ राजनीतिक सवालों पे लेके नहीं है, पर इस पे भी है कि अर्थनीतिक स्थिति पाकिस्तान के इस वक्त नाजुक है और उस पर काफ़ी असर जनता पर पड़ रही है।
जी, शहबाज शरीफ जी, जी जी, मिली जुली सरकार है।
आप जानते ही पाकिस्तान में बहुत बड़ा बाढ़ आया था, इसके बाद लोगों का ख़ास तौर से जो खेती करते हैं उसके लिए बहुत ही नुकसान उनको भरना पड़ा, अभी भी उस नुकसान से गुजरे नहीं है।
जी।
खाने का सामग्री अगर देश में नहीं मिलेगा कोई सरकार स्थिर नहीं हो सकता, वो हम श्रीलंका से उदाहरण से देख चुके हैं। और अभी भी आईएमएफ और चीन की बैंकों, अंतर्राष्ट्रीय बैंकों की बातचीत चल रही है कैसे पाकिस्तान को इस संकट से निकाला जाए, और उसमें आईएमएफ वगैरह के काफ़ी प्रेशर पाकिस्तान पे है, उसका अर्थनीति और भी विदेशी बैंकों के हवाले कर दी जाए। तो ये इसकी पृष्ठभूमि है इस संकट की, जिसमें इमरान खान आर्मी और शरीफ भुट्टो की जो सरकार है उसके लिए एक कांटा था।
और कांटा इसीलिए था कि इमरान खान लगातार ये कह रहा था कि आर्मी की सरासर हाथ है मुझे हटाने से, मुझे लगातार कह रहे हैं, उसकी क्या कहेंगे षड्यंत्र से मुझे प्राइम मिनिस्टरशिप से निकाल दिया गया, उसके पीछे पूरा साजिश था और इनकी कोई लेजिटिमेसी नहीं है, इस सरकार की लेजिटिमेसी नहीं है, चुनाव की मांग भी कर रहे
जी, वो लगातार सार्वजनिक तौर पर कहा। जी, तभी वो चुनाव की मांग भी कर रहे हैं लगातार। लेकिन आप कह रहे हैं आर्थिक संकट भी एक बड़ी वजह है जो इस कदर गुस्सा दिखाई दिया जनता में। लेकिन आर्थिक संकट में ही सरकार जो आरोप लगा रही है इमरान खान पर, वो भी भ्रष्टाचार के आरोप लगा रही है, बड़े भ्रष्टाचार के आरोप, साठ अरब इस तरह के, चालीस अरब ये कि इतने रुपए खा गए वो, और इस तरह के। तो क्या ये जो आर्थिक स्थिति है उसके लिए इमरान खान को भी दोषी ठहराया जाएगा या किस तरह से देखा जाए?
देखिए, तोशाखाना जो केस है एक हिसाब से मामूली है, क्योंकि अगर आप यह देखें कि पाकिस्तान की अर्थनीति की बात हो रही है, उस पर तोशाखाना का कोई कंट्रीब्यूशन होता नहीं है।
जी।
तो आपको बाहर जब प्राइम मिनिस्टर थे, आपको क्या गिफ्ट मिला है, उसको तोशाखाना में आपने जमा किया नहीं किया, उससे देश की अर्थनीति कोई
लेकिन ये इस समय जो इन पर जो केस जिसमें इनकी गिरफ्तारी भी अल कादरी, जी।
मैं आ रहा हूँ हाँ वो आ रहा हूँ मैं। तो एक तो तोशाखाना केस, मैं पाकिस्तान का जो प्रवक्ता है उसकी बात मैं सुन रहा था, वो बार बार तोशाखाना तोशाखाना कहे जा रहे थे।
जी।
तो तोशाखाना सरकारी खजाना एक हिसाब से कहा जा सकता है कि होना चाहिए, पर उसका रकम बहुत कम है।
जी।
गिफ्ट आपको कितना बड़ा मिलता है प्राइम मिनिस्टर होने के बावजूद भी, जिसको तोशाखाना में जमा करेंगे तो पाकिस्तान के आर्थिक संकट दूर हो जाएगा। दूसरी बात अल कदीर ट्रस्ट की बात है, अगर करप्शन है वो देश के अर्थनीति को छूता नहीं है।
जी।
ट्रस्ट और उसके ट्रस्टीज के बीच में क्या है, ज़रूर उस पर छानबीन होनी चाहिए, पर पाकिस्तान की अर्थनीति पे इसका कोई असर नहीं है। तो ये सरकारी खजाना लूट करने की बात अभी तक इमरान पे आई नहीं है। ये दोनों जो है वो अलग चीज़ है।
जी, तो ये दोनों इस समय एक राजनीतिक अस्थिरता और एक ये आर्थिक संकट जो पाकिस्तान, इसलिए एक बड़ा एकदम से ये विस्फोट सा हुआ है पाकिस्तान के भीतर। पर आप क्या देख रहे हैं कि इमरान सीधे इस बार सेना से भी टक्कर ले रहे हैं, सरकार से भी टक्कर है, सेना से भी। और कहा जाता है पाकिस्तान से के बारे में कि पाकिस्तान को जो चलाता है, जो चलाती है वो सेना चलाती है एक तरह से, उसका सेना जिसके साथ नहीं वो वहाँ राज नहीं कर सकता। तो इस टकराव को कहाँ तक जाएगा और कैसे देख रहे हैं आप इसे?
देखिए, इमरान खान को सेना ही ने लाया था, उसका क्या कहेंगे, उसकी लेजिटिमेसी के पीछे सेना का भी हाथ थी, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि शरीफ और भुट्टो की सरकारें चले।
जी।
उनको लगा था इमरान खान शायद आएगा तो हमारे हाथ पे ज़्यादा रहेगा। इमरान खान से उनकी टक्कर शुरू हुई, क्योंकि इमरान खान को लगा कि मैं चुना हूँ, चुना गया हूँ, मेरे हाथ में सत्ता होना चाहिए। और हर सिविलियन गवर्नमेंट की ये डिमांड होती है, प्रभुत्व हमारी सरकार मिलिट्री पे होनी चाहिए, जो कि स्ट्रक्चर जो होना चाहिए किसी भी डेमोक्रेटिक देश में वही होता है। पाकिस्तान में 50-60 साल हो गया, ये नहीं हो रहा है। तो ये एक टकराव जो है हर सरकार की आर्मी से हो चुकी है। यहाँ भी इस वक्त भी इमरान खान के साथ वही टक्कर था। उसको लाने के बाद उसको लगा कि ये इस बिकम जिसको कहते हैं too big for his boots.
जी।
But इस चीज़ पे हमको देखना पड़ेगा कि जिस तरह से विस्फोट हुआ है इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद, ये मामूली नहीं था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की इस हस्तक्षेप को मैं इस निगाह से देखता हूँ कि उसको लगा, सुप्रीम कोर्ट को लगा कि इस वक्त जो है इस टकराव को बढ़ाने से देश के सामने खतरा है, क्योंकि जो हमें तस्वीरें मिल रही है, खैर बहुत सारे खबरें तो इस वक्त काट काट दी गई है, सोशल मीडिया काट दी गई है, जैसे कश्मीर में हमने किया है, वहाँ पर मिलिट्री ने पूरा पाकिस्तान को इस वक्त उसी तरह से किया हुआ है। पर जो खबर वहाँ से निकल रही है वो तस्वीर दिखाता है कि एक हिसाब से जनता जिस तरह से सड़क में आई है, मिलिट्री या सुप्रीम कोर्ट को लगा कि देश को किसी और दिशा में ले जाने की खतरा है। क्यों ये खतरा है कि आप जानते ही हैं पाकिस्तान में ऐसे बहुत शक्तियां इस वक्त है जो कि अपने तरह से दूसरे किस्म की अटैक भी पाकिस्तान की स्टेट के ऊपर कर सकती है। पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, इन प्रदेशों में पाकिस्तान सरकार की रिट जिसे कहते अच्छी तरह चलती नहीं है।
जी।
तो इस विस्फोट से पूरा देश पे अस्थिरता अगर फैलेगी तो ये जो दरार है पाकिस्तान के अंदर फिर उभर के आ सकती है।
लेकिन जैसे आप कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ने एक सही फैसला, एक समझदारी भरा कि भाई उनसे कहा भी कि शांति की अपील करें, लेकिन सरकार, जो सरकार है वो सीधे तौर पर सुप्रीम कोर्ट को ही और उनके जो चीफ जस्टिस हैं उन्हें ही कह रही है कि इनका लाडला है इमरान खान, और राष्ट्रपति भी शक के दायरे, मतलब कि राष्ट्रपति भी वही सब इन्हीं के हैं और इन्हें बड़ा फेवर कर रहे हैं, वो उनसे मिलने भी गए राष्ट्रपति वहाँ के। तो सुप्रीम कोर्ट को ब्लेम करके ये सरकार क्या हासिल करेगी?
देखिए, मुझे लगता है कि उनको तो ये सब कहना है ही, क्योंकि अगर उन्होंने गिरफ्तार किया, अस उस गिरफ्तारी को सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सही नहीं था, उसको बरी कर दी कुछ दिन के लिए, कम से कम जमानत तो दे दी। तो मुझे लगता है सुप्रीम कोर्ट का कोशिश था कि इस टकराव से इस वक्त जो है इसको थोड़ा सा आ, हवा ना दे, तो उसको दबाए।
ये सब हो गया आज उन्हें जी।
तो ए, एक मिनट एक मिनट। तो ये जो उसका रिएक्शन, अगर आप पाकिस्तान में ये फैसला लिया है, चाहे मिलिट्री हो चाहे उसका सिविलियन गवर्नमेंट हो, मिलके लिया है, तो आप क्या कहेंगे? ये तो नहीं कह सकते सुप्रीम कोर्ट ने बहुत अच्छा काम किया, हमने गलत किया था। तो ये कहने के लिए कह रहे हैं या सोच रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने कम से कम कुछ तो हमें मौका दिया कि अभी बातचीत करके टकराव जो है उसका क्या कहेंगे, पारा टेम्परेचर घटाया जाए, ताकि ये चीज़ें हम बाद में भी इमरान पर केस तो हम बाद में भी कर सकते हैं, पर इस वक्त जो स्थिति है उसको कैसे संभालें। तो मेरे ख्याल से सबकी जो कह रहे हैं उस पर इतना मत जाइए, देखें कि क्या स्थिति हो रहा था पाकिस्तान में, और मेरे ख्याल से सुप्रीम कोर्ट के इस फैसला से वहाँ से वापस आने की कुछ संभावनाएँ संभावनाएँ है, संभावनाएँ शायद बनी है। तो वो शांति के तरफ जाएगा, ये विवाद चलेगा, सुप्रीम कोर्ट को न्यूट्रल अंपायर बना के किसी तरह इस संकट से, राजनीतिक संकट से निकलेंगे या नहीं, वो देखने की बात है। भविष्यवाणी कहना इन चीज़ों में बड़ा खतरनाक है।
जी। पर क्या आपको लग रहा है कि जिस तरह की फिर टकराव की खबरें हम पढ़ रहे थे, क्या ये ज़मानत और वो वो कह रहे हैं हम किसी न किसी केस में, अभी तो सत्रह मई तक बिल्कुल रोक लगा दी गई, तो वहाँ एक शांति बहाली की प्रक्रिया अब शुरू होगी, थोड़े हालात सामान्य हो पाएँगे?
मेरे ख्याल से इस जजमेंट से और आज की जो जजमेंट है जिस पे उनको ज़मानत मिली है, और ये भी कहा गया, सुप्रीम कोर्ट की राय थी कि 9 तारीख के बाद कोई नया केस दर्ज किया आपने, उस पर आप कोई कार्रवाई नहीं करेंगे।
जी।
इन सबसे कम से कम एक दो हफ्ते का मोहलत मिल गया सबको। तो इस बीच में कैसे इसको सुलझाया जाए, इमरान खान कोर्ट जाने से कभी इनकार नहीं किए, हर बार उसको एक कोर्ट से दूसरे कोर्ट ये भगाते रहे, वो गए, तो वो कोर्ट तक जाते तो ये बात इतनी आगे बढ़ती नहीं, पर ये कोर्ट जाने के पहले कोर्ट में ही गिरफ्तारी की, जिसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट की भी टिप्पणी है।
जी, एक गिरफ्तारी
और ये सब देख के मुझे लग रहा है, देखिए इस्लामाबाद का हाई कोर्ट ने पहले ये कहा था कि कोर्ट में गिरफ्तारी आपने कैसे की, पर इसके बाद मान लिया था। पर मुझे लगता है सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट ने जब देखा कि हाथ से बाहर जा रहा है, तब उसने इंटरवीन की और करके कहा कि इसको आप नहीं कर सकते। तो दो हफ्ता मुझे लगता है मोहलत मिला है सबको, और उसमें क्या टकराव बढ़ेगी या नहीं ये देखना पड़ेगा। ये मानना कि इंसान सही समझ के काम करता ये सही नहीं है, <laughs> ठीक है ना, क्योंकि इसमें तीन एक्टर है, कोर्ट तो इतना मेजर प्लेयर नहीं है, तीन एक्टर है, एक है मिलिट्री, एक है इमरान खान है, और तीसरा एक्टर जो आप देख के बातचीत हम जिसकी कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट भी है।
जी।
पर दो मेन एक्टर जो है इमरान खान, तो उसकी पार्टी तहरीक पाकिस्तान, और इसके साथ साथ मिलिट्री, इन दोनों के बीच में क्या बात बातचीत हो सकती है नहीं, क्योंकि सही बात तो ये है कि भुट्टो शरीफ की जो सरकार है ये मिलिट्री का क्या कहेंगे छत्र छाया में ही वो खड़े हैं, इसीलिए इनका इस वक्त मैं इतना अहमियत नहीं दे रहा हूँ।
जी। जी।
मिलिट्री और इमरान खान के बीच में क्या संबंध ऐसे हो सकते हैं ताकि पाकिस्तान की जो आर्थिक राजनीतिक संकट है उससे वो उभर सकते हैं, ये सवाल है। क्योंकि हमें भूलना नहीं चाहिए, पाकिस्तान का राष्ट्र अगर श्रीलंका के तरफ जाता है तो ये नहीं भूलना चाहिए, ये एक बहुत बड़ा नाभिकीय शक्ति है, इसके पास न्यूक्लियर बॉम्ब है। ऐसे राष्ट्र शक्ति की श्रीलंका की हालत अगर कभी होता है उस तरह से जैसे वहाँ हमने देखा था, अराजकता अगर होता है तो हमारे लिए भी जो उनकी दूसरे देश है उनकी,
जी जी। जी, मैं इसी सवाल पे आ रहा था, आखिरी सवाल मेरा कि वैश्विक दृष्टि से और भारत का कोई पड़ोसी राज्य है, क्या इसके भारत, भारत की सुरक्षा या भारत की राजनीति या कोई और किसी वैश्विक राजनीति पर कोई इस घटनाक्रम का असर आप देख रहे हैं, या अगर ये अस्थिरता बनी रहती है या बढ़ती है, जैसे इमरजेंसी की भी बातें हो रही हैं वहाँ, तो किस तरह का असर हो सकता है?
देखिए पाकिस्तान की क्राइसिस अगर देखें तो मानचित्र देख लीजिए, एटलस देख लीजिए, एक तरफ हम हैं, एक तरफ अफगानिस्तान है जो ऑलरेडी एक विध्वंस राष्ट्र है।
जी।
अमेरिका उसको तहस नहस कर चुका है, भाग भी चुका है।
छोड़ के भाग भी चुका। जी।
तो एक अराजकता की स्थिति से वैसे ही तालिबानी शक्ति है पर एक अराजकता स्थिति में है और उसको वहाँ पर इस चीज़ को लेके पश्तून इलाके में, ये भूलना नहीं चाहिए, सबसे ज़्यादा पश्तून अफगानिस्तान में नहीं रहते, पाकिस्तान में रहते। तो वो अराजकता पाकिस्तान में फैलने का पूरा संभावना है, इस पर कोई दो राय नहीं है। इधर ईरान है जहाँ पर भी अमेरिका जंग चलाने की कोशिश तो कर रहा है, इस वक्त खैर कमज़ोर पड़ गया है, सऊदी अरेबिया वगैरह से दो, दोस्ती फिर बनाने की जो बात हो रही है, तो ये सब देखते हुए, और एक तरफ चीन भी है, तो ये सब देखते हुए पाकिस्तान एक बहुत स्ट्रेटेजिक मुल्क है जिसके वजह से अमेरिका इतने दिन से पाकिस्तान को समर्थन करता रहा, उसको सियाटो में लाया था, मिलिट्री ट्रीटीज में सेंटो में लाया था, हर तरह से पाकिस्तान का पुष्टि जो करता था अमेरिका इसीलिए करता है कि स्ट्रेटेजिकली वो एक क्या कहेंगे एक फलक्रम जैसा बना हुआ है इस इलाके में।
जी। जी जी।
हमारा उस तरह से कनेक्शन चीन, सेंट्रल सेंट्रल एशिया, वेस्ट एशिया से नहीं है, हमारा तो सामुद्रिक कनेक्शन है, सरासर इस तरह से कनेक्शन नहीं है। तो वो पाकिस्तान के इसीलिए इस तरह से पाकिस्तान में अगर अराजकता फैलता है, एक तो है नाभिकीय अस्त्रों का और एक तो है कि एक बहुत स्ट्रेटेजिक जगह ऑक्यूपाई करता है अफगानिस्तान के साथ साथ, तो पूरे इस इलाके को क्या कहेंगे अस्थिरता के दिशा में ले जाने का इसका संभावना बनता है।
जी।
इसीलिए सबके लिए ये ज़रूरी है कि पाकिस्तान को संकट को कैसे मिटाया जाए, ना कि किसकी ज़्यादा चलेगी वहाँ, चीन की चलेगी, अमेरिका की चलेगी, हमारी क्या नहीं चलेगी, ये सब नहीं करना चाहिए। सबके स्वार्थ में ही है कैसे यहाँ पर पाकिस्तान में किसी भी तरह इस संकट को मिटाने को मदद की मदद करे, क्योंकि ये अगर बढ़ेगा तो इस इलाके के लिए बहुत खतरनाक है, ख़ास तौर से न्यूक्लियर वेपन्स को हमें भूलना नहीं चाहिए।
ये बड़ी महत्वपूर्ण आपने बात कही अंत में कि वरना तो एक तरह से ये होता है कि पाकिस्तान में कुछ हो रहा है तो सब लोग कि ठीक है, बिगड़ रहा है, बिगड़ रहा है, तबाह हो जाएगा, लेकिन उस तबाही का असर वैश्विक राजनीति पर और भारत की राजनीति पर भी पड़ेगा और इलाके पर भी, और सबकी भलाई इसी में है कि वहाँ पटरी पर आ जाएं स्थितियाँ और शांति से आगे बढ़े। तो साथियों, आपने सुना प्रबीर ने क्या कहा। पाकिस्तान के हालात ख़राब हैं और आने वाले दिनों में शायद कुछ पता चल पाएगा कि वो किस तरफ जाता है, जिस तरह की बातें चल रही हैं। और अभी ये टसल जो इमरान और शहबाज और सेना इस सब के बीच में है वो ख़त्म नहीं हुई है, तो ये लगातार हो सकता है, बढ़ भी सकता है, लेकिन बढ़ेगा तो प्रबीर का जैसा कहना है कि ये किसी भी के भी ना तो पाकिस्तान के हित में है, ना पाकिस्तान की जनता के हित में है, ना भारत ना विश्व, किसी के हित में नहीं है कि एक न्यूक्लियर पावर, एक परमाणु संपन्न राष्ट्र में इस तरह की अराजकता पैदा हो या आगे बढ़े। तो आपने इस पूरे मसले को समझा इस नए नज़रिए से।
इसको इस पे हम निगाह बनाए रखते रहें।
फिलहाल जी, हम इस पर निगाह बनाए रखेंगे और आपके पास फिर आएंगे। शुक्रिया, धन्यवाद।